भाई साहब, ये कहानी शुरू होती है 2004 से, जब icc ने कुछ रूल्स बदले और कुछ रंग। वर्ल्ड कप के बाद चैंपियन ट्रॉफी आई और T20 जैसे शॉर्ट फॉर्मेट ने भी जन्म लिया। वरना इससे पहले तक तो icc का क्रिकेट में भी वही रोल था जो शादी के दिन फूफा का होता है, समझ रहे हो ना। मतलब 2004 से पहले सिवाय वर्ल्ड कप और चैंपियन ट्रॉफी की ट्रॉफी देने और खिलाड़ियों पर बैन लगाने के icc का कोई खास काम नहीं था। मगर 2004 में पहली बार icc ने प्लेयर ऑफ the year का अवार्ड देना शुरू किया। हर साल के टॉप 4 परफॉर्मर्स को 4 अलग अलग कैटेगरीज में चुना जाता और इन्हें 4 मुख्तलिफ अवार्ड से नवाजा जाता। सबसे पहला और बेहतरीन अवार्ड तो ICC cricketer of the year का होता है, मतलब ऐसा खिलाड़ी जिसने क्रिकेट के हर फॉर्मेट में बेस्ट परफॉर्म किया हो। फिर ODI और test cricketer of the year और फिर एक उभरते हुए यंग टैलेंट के लिए emerging cricketer of the year का अवार्ड। 2007 के T20 world cup के बाद icc ने T20 cricketer का अवार्ड भी शुरू कर दिया और ऐसे icc हर साल टॉप 5 परफॉर्मर्स को 5 अवार्ड्स देता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको 2004 से अभी तक के सभी क्रिकेटर्स का कच्चा चिट्ठा खोल के दिखाने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना और ये रेड वाला बटन ना तोड़ देना इसको। तो चलिए शुरू करते हैं। 2004। दोस्तों 2004 का वो पहला साल था जब icc ने पूरे साल के बेस्ट परफॉर्मर्स को अवार्ड्स देने का ऐलान किया था और ICC cricketer of the year का पहला ही अवार्ड इंडियन बल्लेबाज राहुल द्रविड़ ने अपने नाम किया था। इस साल द्रविड़ दुनिया के वो पहले बल्लेबाज बने थे जिन्होंने दुनिया की सभी टेस्ट क्रिकेट खेलने वाली टीम्स के खिलाफ सेंचुरी बना डाली थी। और इस साल के 4 में से 3 अवार्ड्स तो अकेले इंडिया के हाथ ही लगे थे, जिसमें से 2 तो अकेले राहुल द्रविड़ को ही मिले थे। ODI cricketer of the year का अवार्ड इंग्लैंड के ऑलराउंडर फ्लिंटॉफ के नाम हुआ था और यंग टैलेंट यानी emerging cricketer Indian allrounder Irfan Pathan ने अपने नाम कर लिया था। 2005। दोस्तों 2005 का साल इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के हक में गया था, क्योंकि cricketer of the year का अवार्ड 2 ऐसे ऑलराउंडर्स ने अपने नाम किया था जो दोनों ही कमाल थे और एक दूसरे के खिलाफ भी एक शेर था तो दूसरा सवा शेर। जी हां, इंग्लिश ऑलराउंडर फ्लिंटॉफ और साउथ अफ्रीकी allrounder Jacques Kallis. Test cricketer of the year का अवार्ड भी जैक कैलस ने ही संभाला था, जबकि ODI cricketer of the year का अवार्ड इंग्लिश बल्लेबाज केविन पीटरसन को मिला था और इमर्जिंग यंग टैलेंटेड क्रिकेटर भी पीटरसन ही बने थे। 2006। भाई साहब 2006 का साल ऑस्ट्रेलिया के लिए ऐसे ही था जैसे आशिकों के लिए 14 फरवरी होता है। मतलब ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप भी जीता और 3 icc अवार्ड्स भी अपने नाम किए। ICC cricketer of the year का अवार्ड मिला रिकी पॉन्टिंग को और test cricketer of the year का अवार्ड भी रिकी पॉन्टिंग ने ही अपने नाम किया, जबकि one day cricketer of the year का अवार्ड माइकल हस्सी को मिला, जबकि आखिरी और चौथा इमर्जिंग क्रिकेटर का अवार्ड इंग्लिश बल्लेबाज लेन बेल को दिया गया।
2007। दोस्तों 2007 के साल पर एक बार फिर से ऑस्ट्रेलियन ही छाए रहे, क्योंकि इस साल भी 2006 की तरह रिकी पॉन्टिंग he cricketer of the year रहे, जबकि test cricketer of the year का अवार्ड पहली बार पाकिस्तानी बल्लेबाज मोहम्मद यूसुफ को मिला। मोहम्मद यूसुफ ने एक ही साल में 9 सेंचुरीज, 3 फिफ्टीज और 99 की एवरेज के साथ 1800 रन बनाए थे और इसी वजह से इन्हें test cricketer of the year का अवार्ड दिया गया था, जो कि एक रिकॉर्ड भी है। ODI cricketer of the year का अवार्ड भी ऑस्ट्रेलियाई ओपनर मैथ्यू हैडन के नाम हुआ था, क्योंकि हैडन ने भी इस साल 5 सेंचुरीज, 6 फिफ्टीज और 60 की एवरेज के साथ 1600 रन बनाए थे, जबकि इमर्जिंग क्रिकेटर का अवार्ड ऑस्ट्रेलियाई स्पीड स्टार शॉन टेट के नाम गया था। 2008। भाई साहब 2008 का साल एक बार फिर इंडिया के हक में गया था, क्योंकि इंडिया ने 2007 का T20 world cup भी जीत लिया था और 2 अवार्ड भी जीत लिए थे। cricketer of the year का अवार्ड चंद्रपाल को मिला था, क्योंकि इस साल इनकी बैटिंग एवरेज 111 की थी और test cricketer of the year Dale Steyn बने थे, क्योंकि स्टेन ने इस एक ही साल में 74 विकेट्स उड़ाए थे, जिसमें 5 बार 5-5 विकेट्स और 2 बार 10-10 विकेट्स भी शामिल है। ODI cricketer of the year का अवार्ड महेंद्र सिंह धोनी के नाम गया था, क्योंकि इस साल धोनी ने 2 सेंचुरीज और 8 फिफ्टीज के साथ 1200 रन बनाए थे, जबकि emerging cricketer of the year का award Sri Lankan allrounder Angelos Mathews ने अपने नाम किया था और T20 cricketer of the year का अवार्ड युवराज सिंह को मिला था। 2009। 2007 में डेब्यू करने वाले मिचेल जॉनसन ने 2009 में तबाही मचा के रख दी थी, क्योंकि इस साल जॉनसन ने 63 विकेट्स लिए थे, जिसमें 2 बार 5-5 और 1 बार 10 विकेट्स भी शामिल थे और साथ ही एक सेंचुरी और 3 फिफ्टीज करके 500 रन्स भी बनाए थे। ओडीआई के बेस्ट प्लेयर का अवार्ड एक बार फिर महेंद्र सिंह धोनी के नाम ही गया था और टेस्ट क्रिकेटर गौतम गंभीर को माना गया था, जबकि इमर्जिंग क्रिकेटर का अवार्ड ऑस्ट्रेलियाई बॉलर पीटर सडल को मिला था और T20 cricketer of the year का अवार्ड दिलशान के नाम था। 2010। भाई साहब 2010 का साल गॉड ऑफ क्रिकेट सचिन के नाम था, क्योंकि इस साल सचिन ने टेस्ट में 3 सेंचुरी और 7 फिफ्टीज के साथ 1600 रन्स बनाए थे, जबकि ओडीआई में डबल सेंचुरी वाला कारनामा भी कर दिखाया था। टेस्ट में 62 की एवरेज के साथ 1500 रन्स बनाकर Sehwag test cricketer of the year रहे थे और ओडीआई में एबी डिविलियर्स ने इस साल 5 सेंचुरीज और 4 फिफ्टीज बनाई थी और वो भी 60 की एवरेज के साथ। तो ODI cricketer of the year का अवार्ड एबी डिविलियर्स के नाम गया था। Emerging cricketer English bowler Steven Finn रहे थे, जबकि T20 cricketer of the year का सेहरा बाज यानी ब्रैडन मैकलम के सर गया था। 2011। दोस्तों 2011 का साल इंग्लिश बल्लेबाज जॉनथन ट्रॉट के लिए बहुत ही लकी रहा था। वो वनडे में 1300 रन्स और टेस्ट में 1400 रन्स बनाकर cricketer of the year का अवार्ड अपने नाम कर चुके थे। टेस्ट क्रिकेटर का सेहरा भी 5 सेंचुरीज और एक डबल सेंचुरीज बनाने वाले इंग्लिश बल्लेबाज एलिस्टर कुक के सर था, जबकि वनडे में कुमार संगकारा ने बाजी मारी थी। Emerging cricketer West Indian spinner Devendra Bishoo थे और T20 best cricketer का अवार्ड टिम साउथी की बॉलिंग के नाम था।
2012। दोस्तों 2012 का साल कुमार संगकारा के नाम रहा था, क्योंकि इन्होंने इस साल टेस्ट में 4 और वनडे में 3 सेंचुरीज बना डाली थी और टेस्ट की 4 सेंचुरीज और एक डबल सेंचुरी की वजह से इन्हें test cricketer of the year का अवार्ड भी दे दिया गया था। जबकि वनडे में 5 सेंचुरीज बनाकर विराट कोहली ने ODI cricketer of the year का अवार्ड अपने नाम कर लिया था। इमर्जिंग क्रिकेटर का अवार्ड इस बार फिर से वेस्ट इंडीज के सुनील नारायण के नाम रहा था और T20 cricketer of the year का अवार्ड एबी डिविलियर्स को मिला था। 2013। दोस्तों 2013 का cricketer of the year का अवार्ड ऑस्ट्रेलियाई कैप्टन माइकल क्लार्क के नाम गया था। माइकल क्लार्क ने 2013 में 6 सेंचुरीज और टेस्ट में एक ट्रिपल सेंचुरी भी बनाई थी और इनकी एवरेज भी 106 की थी। इसी ट्रिपल सेंचुरी की वजह से इन्हें test cricketer of the year का अवार्ड भी दे दिया गया था। जबकि वनडे में 3 सेंचुरी और 10 फिफ्टीज करने वाले कुमार संगकारा इस साल के ODI cricketer of the year बने थे और इमर्जिंग क्रिकेटर का अवार्ड इंडियन बल्लेबाज पुजारा को मिला था। जबकि T20 cricketer का अवार्ड पाकिस्तानी यॉर्कर किंग उमर गुल के नाम गया था। 2014। 2014 का साल एक बार फिर मिचेल जॉनसन ने मार लिया था। वो दूसरी बार cricketer of the year बने थे। इनकी टेस्ट में 50 विकेट्स की वजह से इन्हें test cricketer of the year का अवार्ड भी दे दिया गया था। जबकि वनडे में 2014 का साल मिस्टर 360 एबी डिविलियर्स के नाम रहा था। एबी डिविलियर्स ने इस साल 3 सेंचुरी और 7 फिफ्टीज बनाई थी और वो भी 73 की बैटिंग एवरेज के साथ। और T20 cricketer 2014 Aaron Finch रहे थे, क्योंकि इस साल उन्होंने T20 में 156 रन की पारी खेली थी। 2015। भाई साहब 2015 का साल यंग स्टीव स्मिथ की शानदार बल्लेबाजी के नाम गया था। उन्होंने टेस्ट में 6 और वनडे में 3 सेंचुरी स्कोर किए थे और एक डबल सेंचुरी भी की थी। इनकी इसी डबल सेंचुरी और 73 की बैटिंग एवरेज की वजह से इन्हें test cricketer of the year का अवार्ड भी दे दिया गया था। जबकि वनडे में 2015 का साल फिर से तीसरी बार एबी डिविलियर्स के नाम रहा था। इमर्जिंग क्रिकेटर ऑस्ट्रेलिया के जोश हैजलवुड बने थे और T20 का सेहरा फाफ डुप्लेसी के सर सजा था। 2016। दोस्तों 2016 के साल में इंडियन ऑलराउंडर रविचंद्रा अश्विन ने धूम मचा दी थी। अश्विन ने 2 सेंचुरी और 4 फिफ्टीज के साथ 600 रन तो बनाए ही थे, साथ में 8 बार 5 विकेट्स और 3 बार 10 विकेट्स लेकर 72 विकेट्स भी इकट्ठे किए थे। और 2016 के साल के cricketer of the year और test cricketer of the year का अवार्ड भी मार लिया था। ODI cricketer of the year का अवार्ड लगातार तीसरी बार साउथ अफ्रीका के नाम हुआ था और इस बार क्विंटन डी कॉक ने बाजी मार ली थी। अमर्जिंग क्रिकेटर बांग्लादेशी बॉलर मुस्तफिजुर रहमान बने थे, जबकि T20 में 4 छक्के मारकर फाइनल जीतने वाले कार्लोस ब्रैथवेट का पलड़ा सब पे भारी था।
2017। दोस्तों 2017 cricketer of the year का अवार्ड पहली बार विराट कोहली के हक में आया था और वो ये अवार्ड लेने वाले चौथे इंडियन प्लेयर थे। विराट ने इस साल वनडे में 6 सेंचुरीज और 7 फिफ्टीज के साथ 1500 रन्स बनाए थे और इनकी एवरेज भी 77 की थी। इसी परफॉर्मेंस पर इन्हें इस साल ODI player of the year का अवार्ड भी दे दिया गया था और वो ODI player of the year का अवार्ड भी दूसरी बार ले रहे थे। टेस्ट में 2017 का साल एक बार फिर दूसरी बार स्टीव स्मिथ के नाम हुआ था, जबकि emerging cricketer Pakistani bowler Hasan Ali को मिला था और T20 cricketer of the year का award Indian spin bowler Chahal ने अपने नाम किया था। 2018। भाई साहब क्रिकेट की तारीख में विराट वो पहले बल्लेबाज थे जो 2018 में लगातार दूसरी बार cricketer of the year का अवार्ड जीत चुके हैं। 2018 के साल में तो विराट ने 133 की बैटिंग एवरेज के साथ 6 सेंचुरीज और 3 50 स्कोर किए थे और साथ ही टेस्ट में 5 सेंचुरीज और 5 फिफ्टीज करके कई सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले थे, जिसमें से एक रिकॉर्ड तो यह भी था कि इस साल के तीन के तीनों क्रिकेट अवार्ड ही विराट कोहली को मिले थे और ऐसा क्रिकेट की तारीख में शायद पहली और आखिरी बार हुआ था। 2019 का साल इंग्लैंड को वर्ल्ड कप जितवाने वाले बेन स्टोक्स के नाम रहा था, क्योंकि वर्ल्ड कप के बाद एशेज में भी इनकी परफॉर्मेंस शानदार थी। Test cricketer of the year का अवार्ड ऑस्ट्रेलियाई बॉलर पैट कॉमन्स के नाम गया था, जबकि ODI cricketer का अवार्ड रोहित शर्मा ने पहली बार अपने नाम किया था। इमर्जिंग क्रिकेटर ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज लंबी शाने रहे थे, जबकि T20 का सेहरा दीपक चाहर के सर गया था। भाई साहब 2020 के साल के सारे क्रिकेट अवार्ड कोरोना के सर रहे थे और सारी परफॉर्मेंसेस भी कोरोना ने ही दिखाई थी। और फिर आया 2021 का साल, जब पहली बार पाकिस्तान ने बाजी मारी। 2021 के साल में शाहीन शाह अफरीदी वो पहले पाकिस्तानी क्रिकेटर बने जिन्हें cricketer of the year का अवार्ड मिला, जबकि इंग्लिश बल्लेबाज जॉयज रूट 6 सेंचुरी और 4 फिफ्टीज के साथ 1700 रन बनाकर test cricketer of the year बने। ODI में भी पहली बार बाजी किसी पाकिस्तानी के हाथ लगी और ये कारनामा किया बाबर आजम ने, जबकि T20 में 73 की एवरेज के साथ 1300 रन बनाकर Mohammad Rizwan T20 cricketer of the year रहे और emerging cricketer of the year का अवार्ड साउथ अफ्रीकी बल्लेबाज जानेमन मलान को मिला। तो दोस्तों अब शुरू हो गया है 2022 का साल, जिसमें कई सारे क्रिकेट रिकॉर्ड बनेंगे और टूटेंगे। एक T20 world cup भी खेला जाएगा और PSL के बाद IPL की बारी भी आएगी। तो क्या ख्याल है इस साल के cricketer of the year का अवार्ड किस बल्लेबाज को जाने वाला है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।